डीर विल रीड अबाउट शेपS yields guys and अधू kell आज स्पेस 1 math का शेपS एन करेंगे ठीक एपाइब के पास है ना कि देखो एक स्टॉरी ए स्टॉरी का अभी आपने आप लोगों कर देखा lihat awarded कि लोगे नहीं आयूश और विराट, थोड़ा सा टिल्ट हो जाईए, टिल्ट टिल्ट, टिढ़ा हो ये, आप आयूश आगया है, बस बस बस, अब आपको एक टिंट दिख रहा है, और देखो वहाँ फैज है, जो एरब का करेक्टर प्ले करेंगे, यानि एरब का रोल करेंगे, और जो करना चाहता है, पहले इनको एक बार देख लिजिए, फिर हम लोग करेंगे, एक बार इनको कर लेंदे फिर, एक बार कर लेंदे फिर कराएंगे सब को, ठीक है, अब ही देखिए, तो आप थोड़ा से पिछे हो जाईए, यह देखिए, इसमें लिखा है, इंसाइड आउट और आउट साइड कब होगा, अच्छा ठीक है, फिर से चाहिए आप, पर्व, बताएए इसमें से आउट साइड कौन है, कैमल आउट साइड है, और इंसाइड कौन है, बताओ ओम, कौन है इंसाइड, आरब, वेरी गुड, वेरी गुड, बहुत सही, और किसी को अनवी बत आउट साइड कौन है, आउट साइड कौन है, वेरी गुड, ठीक है, तो चले स्टार करते है, आप थोड़ा उदर खड़े जाएए, उदर खड़े जाएए, देखो, देखो, अरब एरब एन हिस कैमल, इस स्टोरी का नाम है, ठीक है, इट वास अ कोल्ड विंटर डे, एक शर्दी का दिन था, और दिन कैसा था, बहुत ठंडा था, आप देखो, इनको बहुत ठंड लग रही है, कैमल को भी ठंड लग रही है, और अरब को भी, ठीक है, अरब कौन होते हैं, अरब कंट्रीज में, अरबियन कंट्रीज में रहने वाले लोगों को हम अरब बोलते है जैसे साथी अरेभी आओ गया कॉन सा हाँ वेरी गूड देखिए अमीर होते हैं अच्छा वेरी गूड शारी कैमल है वेरी गूड अपने माले पहने दाल के आप देखिए अब क्या होता है तो थंडी का दिन है थंडी का दिन में कैसे होगा थंड लग रही है ठीक है आप लोग तो टेंट है टेंट को थोगी ठंड लगेगी अब देखो क्या होता है दक कैम अब गेंड का लेट कर रहे हैं आप देखो अब क्या होता है एक जगह ये लोग रुखते हैं एक जगह रुखते हैं और फिर क्या करते हैं एक नाइट रात हो गई है अब एक नाइट अरब पिछ दे टेंट थोड़ा सा विराट इदर होई है इदर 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 वेरी गूड इन्होंने अपना टेंट सेट कर लिया और आगा जी आप लोग आगे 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 आप देखो अब क्या होतना अब आप दिखो असली स्टेओरी स्टाइट होती है अब ये ऋ अयरब ने उप्ने गळा दिया और आप ठीट के अंदर कहा चाने रहा है गया दट आरब पिंस त्र double अरब कहा चला गया, एंड के अंदर, क्यों चला गया भई, क्यों कि थंड लग रही थी, वेरी गूट, आप देखिए, अब कैमल तो बिचारा बहर रही गया, अब कैमल बोलता है, मैं पुट मैं नेक इंसाइड, इस तू कोल आउट साइड, पूछी है भई कैमल, जोर से बो बोलो, मैं बाहर ठंड लग रही है, मुझे अंदर आ, मैं अपनी गर्दन, अपनी गर्दन अंदर अंदर कर सकता हूँ, ठीक है, वेरी गूट, आपको परमिशन मिल के इनको गर्दन अंदर करने के लिए, अब कहुन कहुन इंसाइड हो गया, अरब और कैमल की नेक, अब अब क्या होता है, अब फिर से वो कैमल पूछता है, मैं I put my front legs inside, it is too cold outside, वो बोलता है कि क्या मैं अपने आगे के पैर अंदर कर सकता हूँ, बाहर पर ठंड है, अब देखो, कैमल ने क्या-क्या अंदर कर लिए, अपना गर्दन और अपना आगे का leg, front legs, अब देखो, अब पूछता है कैमल, can I come inside, it is too cold outside, क्या मैं अंदर आ सकता हूँ, बाहर बहुत ठंड लग रही है, नई, नई, अरब बोलता है कि no no, the tent is too small for both of us, टेंट क्या है हमारे लिए बहुत, दोनों के लिए छोटा है, लेकिन कैमल क्या करता है, so I am coming inside and you go outside, अब क्या हुआ, कैमल जो च जब कहानिक शुरू हुई तो inside कौन था, अरब था, अब कौन inside है, और पहले कौन outside था, पहले outside कौन था, कैमल, और अब कौन inside है, कैमल, ठीक है, फैमल, तो यह आपकी स्टोरी है, shape and space, इसकी स्टोरी के दुरू हम shape के बारे में जानेंगे और space के बारे में जान रहे हैं, ठ shape के बारे में क्या बद चला, कि कैमल और एरब का shape इतना जाधा था, कि वो छोटे से tent में नहीं आ सकते थे, और space कम थी tent में, ठीक है, क्यों नहीं आ सकते थे, क्योंकि tent में space कम थी, चलिए clap करें इन के लिए, और जो लोग आएंगे उनको मौका दिया जाए,